Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि साल का पहला सूर्य ग्रहण 10 जून 2021 को पड़ रहा है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में कुछ खास बातें। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि इसकी सूर्य ग्रहण की जो डेट है वह क्या रहेगी, यानी 10 जून 2021 दिन गुरुवार। तो यह दोपहर एक बज के बयालीस मिनट से शुरू होगा सूर्य ग्रहण और शाम छः बज के इकतालीस मिनट पर इसकी समाप्ति होगी। ग्रहण की कुल अवधि लगभग पाँच घंटों की रहेगी। अगला, सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या के दिन लगता है। इस बार वर्ष का पहला सूर्य ग्रहण jyestha amavasya को लगने जा रहा है। यह सूर्य ग्रहण मृगशिरा नक्षत्र और वृषभ राशि में लगने जा रहा है। इस बार सूर्य ग्रहण लगने की घटना बहुत खास है, क्योंकि इसी दिन shani jayanti के साथ vat savatri व्रत भी रखा जाएगा। यह आंशिक सूर्य ग्रहण होगा जो भारत के कुछ स्थानों से ही दिखाई देगा, लेकिन वह भी आंशिक रूप से ही होगा। यही कारण है कि भारत में इस ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा। इस बार लगने वाले सूर्य ग्रहण में चंद्रमा सूर्य के लगभग सत्तानवे प्रतिशत भाग को अपनी छाया से ढक लेगा, जिसके कारण चंद्रमा की छाया से सूर्य के चारों ओर वलयाकार यानी रिंग के समान आकृति बन जाएगी। जब चंद्रमा सूर्य के बीच के भाग को पूरी तरह ढक लेता है और केवल उसके चमकीले किनारे नजर आते हैं तो उसे हम रिंग ऑफ फायर कहते हैं। इस बार के सूर्य ग्रहण में लोगों को यही अद्भुत नज़ारा देखने को मिलेगा। यह ग्रहण कनाडा, रूस, ग्रीनलैंड और एंटार्क्टिका में देखा जा सकेगा। यहाँ पर अगर हम बात करें भारत में तो सूर्य ग्रहण पूर्ण नहीं होगा। इसके अलावा जैसे हमने आपको बाकी जगह बताई वहाँ पे यह पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। इसके अलावा उत्तरी अमेरिका के कुछ हिस्सों, यूरोप और उत्तर एशिया में भी यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। अगर हम बात करें कि ग्रहण की पूरी अवधि पाँच घंटों की होगी तो वहीं रिंग ऑफ फायर की कुल अवधि तीन घंटे चौवालीस मिनट लंबी रहेगी। इस दिन vat savatri व्रत और shani jayanti भी है, लेकिन भारत में यह सूर्य ग्रहण आंशिक होने, होने के कारण किसी शुभ कार्य जैसे पूजा पाठ की मनाही नहीं होगी। अगर हम बात करें यह वर्ष यह दूसरा ग्रहण है और पहला सूर्य ग्रहण है। इससे पहले चंद्र ग्रहण लग चुका है। पंद्रह दिनों में दो ग्रहण लगना भी बहुत खास माना जाता है।
और साथ ही साथ अगर हम बात करें यह सूर्य ग्रहण की, तो इस समय काल में rahu और ketu ग्रह बहुत ज़्यादा सक्रिय होते हैं, इसलिए दान पुण्य करने का विधान दिया गया है हमारे धर्मशास्त्रों में। तो अगर आप सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के बाद दान पुण्य का काम करते हैं तो आपको सभी रोग और दोष से मुक्ति प्राप्त होती है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारे channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।